सबसे पहले तो जो भी भाई आपके वीडियो को देख रहे हैं, मैं उनको नमस्ते और राम राम करता हूँ। नरेंद्र तोमर की का चले, प्रधानमंत्री कह रहा है कि एमएसपी है, थी, रहेगी। कहने से क्या होता है? किसानों को साढ़े नौ महीने होने जा रहे हैं। हम ये कह रहे हैं आप लिखित में दीजिए, कानूनी गारंटी बनाइए। हम संसद में संसद बुलाकर हमको कानूनी गारंटी चाहिए एमएसपी की। अब अब कहने से बात नहीं चलेगी, ये तो कहते हैं। और रेट बढ़ाए हैं थोड़ा बहुत, पाँच रुपये कुंटल गन्ना का रेट बढ़ाया, इनको शर्म नहीं लगी। अरे पाँच रुपये पाँच पैसे किलो, तो अब कोई चीज़ ऐसी है ही नहीं जो पाँच पैसे पैसे में एक किलो आ जाए।
नहीं और भी
बढ़ाते पर खरीदी तो नहीं जाती, रेट बढ़ाने से क्या होता है?
अभी घोषणा हुई है, खरीदी जाएगी।
अरे तो वो घोषणा तो इनकी हर बार होती है।
हम्म।
पिछली बार अठारह सौ अड़सठ रुपये धान का रेट था, जो हजार बारह सौ रुपये कुंटल में खरीदा गया। गेहूं का रेट था पच्चीस कम दो हजार, जो सोलह सौ सत्रह सौ में खरीदा गया। तो ये रेट बनाने से क्या होता है? <laughs> ये किसान ये कह रहे हैं आप पे जितना खरीदा जाए उतना खरीदिए। जो प्राइवेट आदमी है वो हमारी जो दलाली ना करे बीच में, हमसे किसानों से ले लेकर और उसको सरकारी रेट में बेच देते। ये नहीं कि हमने तो बहुत खरीद कर लिया।
ऐसा नहीं लगता कि कोई चीज़ की घोषणा होती है उसको लागू होने में समय लगता है।
अरे घोषणा तो इनकी जन कितनी हुई है, आज तक तो किसान को कोई फायदा मिला नहीं है। घोषणा तो पंद्रह लाख की करी, कितने के खाते में आ गया।
तो समय समय लगता समय लगेगा।
अरे घोषणा तो दो करोड़ नौकरी की करी, कितने बच्चे लग गए घोषणा से। ये तो कहते क्या है, हमको हकीकत चाहिए, हमें संसद बुला करके और वहाँ एमएसपी की कानूनी गारंटी चाहिए, तीनों बिल वापस चाहिए, बिजली के बढ़े हुए बिल जो इन्होंने बढ़ाए हैं वो हटाने चाहिए। जो इन्होंने पनाली का जो जुर्माना लगाया था किसानों पर, उसको ये कह रहे हैं उसका भी कान निरस्त होना चाहिए। और भी बहुत सी समस्या हैं। अब किसान वैसे नहीं जाएगा यहाँ से, किसान बैठा है, सब्र से बैठा है, इसलिए वो यहाँ से जा, अरे जब ही जाएगा।
तो तो जो मुजफ्फरनगर में rakesh tikait जी ने अल्लाह अकबर हर हर महादेव कहा है, उसमें जो अल्लाह अकबर है उसकी बड़ी चर्चा हो रही है मीडिया पर।
अरे ये बीजेपी वाले हैं, हम जोड़ रहे हैं समाज को।
हम्म, हम्म,
हिंदू और मुसलमान में अंतर क्या है? वो परमात्मा एक है, धर्म अनेक हैं। जो जिस धर्म को माने उसके लिए स्वतंत्रता होनी चाहिए, किसी पे दबाव नहीं। हम इस तरह जोड़ रहे हैं, हमारा एक है, भाईचारा बने।
जो पहले था वही बने, जिससे देश में तरक्की आए, खुशहाली हो। जब झगड़ा होता है तो उससे तो बर्बादी होती है। आप गांव में देख लीजिए, घर में देख लीजिए, जहाँ झगड़े होते हैं वहाँ तो बर्बादी होती है। इसलिए देश को हमारे किसान भाई जोड़ने का काम कर रहे हैं, वो सबको एक साथ लाए हैं। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, हम आपस में भाई भाई।
लेकिन उन्होंने जो है ना अल्लाह अकबर को रख के हर हर महादेव को काट दिया।
एक ही लाइन बोली उन्होंने।
अरे बोलन दे, उनके बोलने से क्या होता है यार। हमने बोला है अल्लाह हू अकबर, मुसलमान भाई कह रहे हैं हर हर महादेव। हम चाहते हैं हमारे जो होली होती है हिंदू की, वो मुसलमान भाई भी हमारे गुलाल लगाए और हम उनके लगाए।
नहीं, उन्होंने हर
उनके यहाँ जो ईद होता है उसमें गले मिले, हिंदू और मुस्लिम दोनों आपस में गले मिले।
tau, tau जो हर हर महादेव की लाइन है वो नहीं दिखाई गई है,
अरे तो उनके उन्होंने क्या क्या नहीं किया, उन्होंने क्या क्या नहीं किया है।
एक, एक ही लाइन दिखाई उन्होंने।
उनके कहने से कुछ नहीं होगा। मीडिया कितना भी जोर लगा ले, देश का किसान, मजदूर, नौजवान, छात्र सब जग गया है। अब वो यही मांग कर रहा है इस सरकार से कैसे हमारा पेड़ा छूटे।
एक और आज घोषणा हुई है कि मोदी जी जाएंगे वहाँ अयोध्या, सात लाख दिए जलाएंगे वहाँ
वो तो पहले भी जलाया है। अयोध्या से कहा चले वहां में कहाँ कहाँ बनारस, बनारस में देव दीपावली मनाई।
बनारस,
अरे देव दीपावली की क्या चली, कोरोना हट गया देव दीपावली मनाने से, दीपक जोड़ने से कोरोना हट गया, बीमारी। आज उत्तर प्रदेश की मैंने अखबार में पढ़ा है एक सौ दो से ज्यादा बुखार में हमारे मथुरा जिले में, और ये है जो चूड़ी बनती है फैजाबाद, आगरा मंडल में एक सौ दो का डेढ़ सौ के करीब मौतें हो गई हैं।
आगरा, फैजाबाद।
क्यों नहीं इस पर गौर कर रहे, क्यों नहीं देख रहे बच्चों को? क्या ये वैसे ही बैठे हैं? हम पर से टैक्स करता है हर चीज का, और वो हमारी दवाई क्यों नहीं उपलब्ध हो रही? हम शिक्षा, स्वास्थ्य, बेरोजगारी, इसकी लड़ाई लड़ रहा है किसान, अपनी तो लड़ ही रहा है, देश को बचाने की लड़ाई लड़ रहा है। जब रो-, रोटी इनकी तिजोरियों में बंद हो जाएगा तो ये जो खाने वाले हैं ये बेचारे बर्बाद हो जाएंगे। इसलिए आज देश के सब, सबने समझ ली है चालाकी सरकार की, और वो ये जन आंदोलन बन गया है, किसानों का आंदोलन ही नहीं।
चालीस रुपए आज गेहूं का बढ़ा दिए रेट।
हैं?
चालीस पैसे किलो बढ़ गया आज।
अरे तो ब-, बढ़ाया है, चलिए वो चालीस पैसे हो, बढ़ाया होगा, चालीस रुपए कुंटल बढ़ा, हर साल बढ़ता है।
चालीस रुपए।
ये बढ़ने से होता क्या है, जब हमको मिलता ही नहीं, खरीदा तो नहीं। हम तो ये करें, हमको लिखित गारंटी चाहिए, हमें कानूनी गारंटी चाहिए। संसद में बैठकर जैसे इन्होंने बिल पास किए हैं ऐसे ही कानून बननी चाहिए इस पर।
अंत में tau ये सवाल है कि जो करन-, हरियाणा के करनाल में पिछले दो दिनों से, कल और आज दो दिनों से लगातार किसानों का आंदोलन चल रहा है, लेकिन सरकार मान के राजी नहीं, उस पर क्या कहेंगे आप?
मना के रहेंगे, मना के रहेंगे। ये किसान को इतना कमजोर मत समझे, मना के रहेंगे।
किसान चोरी नहीं की किसान ने, डकैती नहीं गई किसी की, ना कोई माल मारा किसी का, ना दो नंबर का पैसा। आप ईडी के छापे गिरवाइए, आप एसडीओ उनसे जांच करवाइए, सीबीआई से। किसान बेचारा पे है क्या? किसान तो अपने बच्चों को जन कैसे कैसे पाल रहा है।
मनोहर लाल खट्टर ने कहा तो है कि एसडीएम ने माफी मांग ली है।
माफी मांगने से मांस मार दो और माफी मांग ले, इससे काम चल जाएगा। उस जलील एसडीएम का तुरंत बर्खास्त होना चाहिए और वो जेल जाना चाहिए। किसान मरा है, अपराधी माफी मांगे, किसानों के सर फूटे हैं। क्यों दिया ये ऐलान? ये किसानों की सर फोड़ दो। और दो तीन बार कहा है, वो तो वीडियो वायरल हो गया है। तो इससे माफी मांगने से काम नहीं चलेगा। किसानों का ये है अब तक फूट में लूट हो रही, अब लूट नहीं होने देंगे। हम अपने जलवे को, साहस को कायम रखेंगे। अनुशासन से kisan andolan चला रहे हैं, अनुशासन को बिगड़ने नहीं देंगे। हमारे 40 किसान नेता हैं, जो वो आह्वान करेंगे किसान उस पर पीछे नहीं हटेगा और उसका पालन करेगा। इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भारत, जय किसान, जय जवान।
तो साथियों, ये देखा कि ये थे kishan tau nambardar, जिन्होंने बखूबी अपनी बात को रखा और ये भी कहा कि सरकार जब तक नहीं मानेगी जब तक करनाल में हम किसान का जो आंदोलन है वो चलता रहेगा।